सब्सक्राइब करें हमारे DG world channel को और बेल आइकन दबाना ना भूलें।
वादा, ये वादा कर लिया हमने, स्वच्छ भारत का इरादा, इरादा कर लिया हमने देश से अपने, ये वादा कर लिया।
पूजा घरों से निकलने वाले फूल, घरों से व हाट बाज़ारों से निकलने वाले फलों, सब्जियों के छिलके हम या तो बाहर फेंक देते हैं या नदी नालों में विसर्जित कर देते हैं, जिससे पर्यावरण, नदी नाले प्रदूषित होते हैं। SLRM में सेवा दे रही हमारी महिला स्व सहायता समूह की कार्यकर्ता प्रतिदिन इन कचरों को संग्रहित करती हैं। संग्रहित कचरे को ये टीम उन्हीं कचरों को मणिकंचन केंद्र तक लाती है। संग्रहित कचरे से garbage enzyme हेतु उपयुक्त कचरे की छटाई करती हैं। कचरे से प्लास्टिक, कांच या पॉलीथीन यदि हो तो उसको बाहर निकाल दिया जाता है। Garbage enzyme बनाने हेतु हमें ज़रूरी सामग्री जो चाहिए, सबसे पहले हमें एक एयर टाइट प्लास्टिक जार चाहिए, दूसरा गुड़ या मोलासिस चाहिए, तीसरा गार्बेज चाहिए जो किचन वेस्ट होता है या फलों के छिलके होते हैं या फूल पत्ते, और चौथा हमको पानी की ज़रूरत होती है। सबसे पहले हम इन तीनों को तौल लेते हैं, फिर पानी में गुड़ को या मोलासिस को अच्छी तरह से मिला लेते हैं। गुड़ पानी में मिलने के बाद गार्बेज जो कचरा हम इकट्ठा किए हैं हम उसको पानी में मिलाते हैं और तीनों को अच्छे से आपस में मिल जाए ऐसा प्रयास करते हैं।
एंजाइम गार्बेज को आपस में मिलाने के बाद जार को एयर टाइट कर ढक्कन से बंद कर देते हैं। हम इस पर एक स्टिकर लगा देते हैं जिससे समय का ध्यान रखा जा सके। अगले 90 दिन के लिए जार को हम सुरक्षित छायादार स्थान पर रख देते हैं। 3 माह के बाद हमको गहरे भूरे रंग का लिक्विड के रूप में garbage enzyme प्राप्त होता है, जिसे हम बॉटल में भरकर बहुउपयोगी काम में लाते हैं। हम 90 दिनों बाद प्राप्त एंजाइम का बेहतरीन उपयोग अपने घर के फर्श को साफ़ करने के लिए कीटनाशक के रूप में, पेड़ पौधों पर खाद के रूप में उपयोग कर सकते हैं। पेड़ पौधे इसे 3 गुना तेज़ी से वृद्धि करते हैं।
इरादा कर लिया हमने देश से अपने वादा, ये वादा कर लिया हमने, ये वादा कर लिया हमने।